नमस्कार, आप सभी का स्वागत है film ten ment पर और मैं हूं आपका दोस्त आलोक कुमार शुक्ला। एक फिल्म कितनी सक्सेसफुल है इसका पता तब चलता है जब उसे बॉक्स ऑफिस पर सफल करार दिया जाता है, लेकिन दर्शकों के लिए एक फिल्म सफल तब होती है जब उस फिल्म को, उस फिल्म के किरदारों को और उस फिल्म के गानों को सदियों तक याद रखा जाता है। बॉलीवुड की कई ऐसी फिल्में हैं जो सदियों से लोगों को अपना दीवाना बना रही हैं और आगे भी शायद बनाती रहेंगी। रिलीज़ होते ही इन फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा दिया था और फिल्म को देखने के लिए सिनेमा घरों में लाइनें लग गई थीं। कई फिल्में दिग्गज कलाकारों के नाम और शोहरत की वजह बनी, लेकिन इन फिल्मों से हटकर कुछ फिल्में ऐसी भी हैं जो रिलीज़ होते समय तो बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप मानी गईं, लेकिन टीवी, डी वी डी और इंटरनेट के जरिए आज इन फिल्मों को बॉलीवुड की क्लासिक फिल्मों में शामिल किया जाता है। ये फिल्में एवरग्रीन फिल्मों में शामिल हैं और दर्शकों के बीच काफ़ी पॉपुलर हैं। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि ऐसी कौन-कौन सी फिल्में हैं जो रिलीज़ होते समय फ्लॉप थीं मगर आज लोगों के दिल में बसी हुई हैं। andaz apna apna.
लो जी सनम हम आ गए आज फिर दिल लेके।
आपको क्राइम मास्टर गोगो तो याद ही होगा और जिस फिल्म का यह कैरेक्टर है उस फिल्म को आप कैसे भूल सकते हैं। नाइनटीन नाइंटी फोर में रिलीज़ हुई film andaz apna apna box office पर अपना कमाल नहीं कर पाई थी और सिर्फ आठ करोड़ रुपए का ही बिजनेस कर पाई थी, लेकिन आज यह फिल्म बॉलीवुड की क्लासिक मूवीज़ को दर्शाती है और लोगों के दिलों में बसती है। फिल्म में आमिर खान और सलमान खान की कॉमिक टाइमिंग का आज दर्शक भरपूर मज़ा लेते हैं। अब इसे बॉलीवुड की बेस्ट कॉमेडी फिल्मों में से एक माना जाता है। jo jita vohi sikandar.
pahla nasha pahla khumar, नया प्यार है नया इंतजार।
अगर आप भी नाइन्टीज़ के दशक में जन्मे हैं तो आपको यह फिल्म ज़रूर याद होगी। इस फिल्म का गाना पहला नशा आज भी लोगों को अपना दीवाना बनाता है। जब यह फिल्म रिलीज़ हुई थी तब सिर्फ मुंबई में ही थोड़ा बहुत कमाल कर पाई थी, लेकिन देश के दूसरे हिस्सों में इस फिल्म का जादू नहीं चल पाया था और फिल्म को फ्लॉप घोषित कर दिया गया था। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया ये फिल्म लोगों के दिल में जगह बनाती चली गई। शान।
प्यार करने वाले प्यार करते हैं शान से।
शोले के सफल होने के बाद रमेश सिप्पी ने जेम्स बॉन्ड की फिल्म से प्रेरित होकर एक स्टाइलिस्ट एक्शन थ्रिलर फिल्म बनाने की ठान ली थी।
शान को बनने में तीन साल लग गए थे, लेकिन जब यह फिल्म रिलीज़ हुई तब उसने सिर्फ मुंबई से ही पैसे कमाए। लेकिन वक्त गुजरने के साथ इस फिल्म ने ढेर सारे पैसे कमाए और इसे हिट करार दिया गया। आज फिल्म के साथ इस फिल्म का कैरेक्टर शाकाल भी लोगों के दिल में बसा हुआ है। guide.
kanton se khichkar ye anchal.
Bollywood की पॉपुलर फिल्मों में से एक guide है। इसे हिंदी और अंग्रेज़ी दोनों भाषाओं में अलग अलग शूट किया गया था। फिल्म अपने समय के लिहाज से बहुत एडवांस थी, जिसमें hero heroine live in relationship में रहते हैं। पर उस दौर में लिव इन रिलेशन का कॉन्सेप्ट दर्शकों के गले से नीचे नहीं उतरा और यही वजह रही कि रिलीज़ होने के समय ये फिल्म अपना प्रोडक्शन कॉस्ट भी रिकवर नहीं कर पाई थी। लेकिन गुजरते वक्त के साथ देव आनंद और वहीदा रहमान का कैरेक्टर राजू और रोज़ी आज लोगों के दिलों पर राज करते हैं और guide को बॉलीवुड की कल्ट क्लासिक मूवीज़ में शुमार किया जाता है। लम्हे।
कभी मैं कहूँ, कभी तुम कहो।
ये फिल्म मसाला और आर्ट फिल्म का परफेक्ट एग्जाम्पल थी, लेकिन इसे भी लोगों ने नकार दिया। हालांकि आज के समय में इस फिल्म को लोग Must Watch फिल्मों की श्रेणी में रखते हैं, लेकिन इस फिल्म को उस वक्त लोगों ने बिल्कुल भी पसंद नहीं किया था। श्रीदेवी, अनिल कपूर और अनुपम खेर जैसे एक्टर्स की दमदार कलाकारी भी फिल्म को असफल होने से नहीं बचा पाई थी, पर आज ये फिल्म कल्ट फिल्मों में गिनी जाती है। mera naam joker.
अंग लग जा बालमा, मोरे अंग लग जा बालमा।
Raj Kapoor साहब के दिल के सबसे करीब जो फिल्म थी वो थी mera naam joker. इस फिल्म पर उन्होंने अपना सब कुछ दांव पर लगा दिया था, लेकिन ये फिल्म लोगों का दिल नहीं जीत पाई। इस फिल्म को बनाने में raj kapoor को छः साल लग गए थे, लेकिन उस दौर के दर्शकों को इसका सब्जेक्ट और कॉन्सेप्ट ही समझ नहीं आया। नतीजा ये हुआ कि फिल्म बुरी तरह से फ्लॉप हो गई। लेकिन आज इस फिल्म को इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल्स में भारत की सबसे बेहतरीन फिल्मों के तौर पर दिखाया जाता है और लोग इस फिल्म को बहुत पसंद करते हैं। अग्निपथ। मुकुल आनंद द्वारा निर्देशित फिल्म अग्निपथ पर यश जौहर ने काफ़ी इन्वेस्ट किया था। इस फिल्म की वजह से अमिताभ बच्चन को अपने कैरेक्टर विजय दीनानाथ चौहान के लिए नेशनल अवार्ड से नवाजा गया था। इतना ही नहीं, मिथुन चक्रवर्ती और रोहिणी हट्टंगड़ी को भी नेशनल अवार्ड मिला था। लेकिन जब यह फिल्म रिलीज़ हुई थी तब इसे फ्लॉप घोषित कर दिया गया था। हालांकि जैसे जैसे समय बीता यह फिल्म भी लोगों को पसंद आती गई और साल दो हज़ार बारह में इस फिल्म का रीमेक भी बना, जिसने अच्छा खासा बिजनेस किया।
The burning train. लगभग पाँच सालों की कड़ी मेहनत और बहुत ही यूनिक कॉन्सेप्ट पर बनी रवि चोपड़ा की फिल्म the burning train को भारत की पहली डिजास्टर फिल्म का अनचाहा खिताब दिया गया है, जो रिलीज़ होते समय बॉक्स ऑफिस पर धड़ाम हो गई थी। लेकिन आज यह फिल्म अपने किरदारों, कहानी और बेहतरीन डायरेक्शन की वजह से दर्शकों के दिल में बसती है। umrao jaan. umrao jaan में रेखा की एक्टिंग को उनकी ज़िंदगी के बेहतरीन कामों में से एक माना जाता है। इस फिल्म की हर छोटी से छोटी चीज़ भी बेहद शानदार थी। संगीत तो इस फिल्म की जान थी। umrao jaan में शायद रेखा को हमने अपनी एक्टिंग के चरम पर देखा था और स्क्रिप्ट के लिहाज से भी यह फिल्म बहुत खास थी। लेकिन इसे हिंदी सिनेमा की बदकिस्मती ही कहेंगे जो उस दौर के लोग इसे समझ नहीं पाए और दुर्भाग्य से यह फिल्म रिलीज़ के वक्त फ्लॉप हो गई और ज़्यादा कमाई नहीं कर पाई थी। लेकिन समय बीतने के साथ इस फिल्म को लोगों से भरपूर प्यार मिला और आज ये फिल्म कल्ट क्लासिक फिल्मों में गिनी जाती है। जाने भी दो यारों। स्वर्गीय कुंदन शाह की फिल्म जाने भी दो यारों जब उन्नीस सौ तिरासी में रिलीज़ हुई थी तो बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप करार कर दी गई थी। हालांकि उस समय रवि बासवानी को बेस्ट कॉमेडियन का फिल्म फेयर अवार्ड जरूर मिला था, पर फिल्म चल नहीं पाई थी। लेकिन आज यह फिल्म बॉलीवुड की क्लासिक फिल्मों में गिनी जाती है और दर्शकों की फेवरेट फिल्मों में से एक है। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और इनमें से आपकी सबसे फेवरेट फिल्म कौन सी है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और ऐसी ही वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखिए। फिर मिलते हैं किसी नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।